पुलिस को देख के लोग सेफ फील करने की बजाय घबराते हैं। एक गली जिसमें पुलिस खड़ी है, उस गली से इंसान तभी निकलता है जब उसके पास दूसरा रास्ता ना हो जाने का। तो इन सारी चीजों के पीछे रीजन क्या है? देखिए, हमारे कुछ बेसिक राइट्स हैं जो हमें ना पता होने की वजह से छोटी छोटी जगह पे हमें पुलिस से डर लगता है। एक छोटी सी एफआईआर लिखवाने के लिए आपको जुगाड़ की जरूरत इसलिए पड़ती है क्योंकि एक्चुअल में एफआईआर लिखवाने का जो प्रोसेस है वो हमें पता ही नहीं है। और कुछ लोगों को तो यहां तक नहीं पता कि अगर पुलिस घर से उठा रही है तो उसको क्या क्या रूल्स फॉलो करने होते हैं। और ये सब ना पता होने की वजह से जब भी आपका पाला इन सब चीजों से पड़ता है तो आपको डर ही लगेगा। और ये जो राइट्स हैं ये इतने बेसिक होते हैं कि स्कूल में होने चाहिए, बट अनफॉर्चुनेटली नहीं है। आप किसी बच्चे को एक बार ये सारी चीजें बता दोगे वो पूरी जिंदगी नहीं भूलेगा। देखिए, आपने दो वर्ड सुने होंगे, एक आईपीसी इंडियन पीनल कोड और दूसरा सीआरपीसी क्रिमिनल प्रोसीजर कोड। जब इंडिया के अंदर कोई क्राइम होता है, मान लो मर्डर हुआ है, तो आईपीसी कहता है कि 302 लगेगा। चीटिंग हुई है तो आईपीसी कहता है कि इसके ऊपर आईपीसी सेक्शन 420 लगेगा। अटेम्प्ट टू सुसाइड है तो 309 लगेगा। तो बेसिकली आईपीसी डिफाइन करता है उस पर्टिकुलर क्राइम को। अब अगर कोई डंडा घुमा रहा है तो वो तो क्राइम नहीं है, लेकिन अगर उस डंडा घुमाने से किसी का सर फूट रहा है तो वो क्राइम है। तो आईपीसी बेसिकली हमें बताता है कि क्या क्राइम है और क्या नहीं है। अब ये आईपीसी तो ठीक है, लेकिन ये सीआरपीसी क्या होता है? मान लीजिए कोई मर्डर हो गया है तो आईपीसी ने तो बता दिया कि आईपीसी सेक्शन 302 लगेगी इस पे, लेकिन अब इसकी जांच करेगा कौन? अब पुलिस खुद जाके डिसाइड नहीं करेगी कि आज तुम चले जाओ मर्डर की जांच करने। यह चीज हमें सीआरपीसी बताता है। सीआरपीसी हमें बताता है कि एक पर्टिकुलर केस की जांच किस रैंक का ऑफिसर करेगा, उसका प्रोसीजर क्या होगा और क्या क्या स्टेप फॉलो होंगे। इसको आप इस तरीके से समझिए, मान लीजिए आप किसी कॉलेज में गए, वहां पे आपको दो मैनुअल मिले हैं। एक में यह लिखा है कि रैगिंग नहीं करनी है, इस टाइम के बाद कॉलेज के बाहर नहीं जाना है, स्मोकिंग नहीं करनी है कैंपस के अंदर। दूसरे मैनुअल में लिखा है अगर आप ये सब करेंगे तो आपके साथ ये ये होगा। तो जो पहले वाला मैनुअल है वो आईपीसी हो गया और दूसरा वाला जो मैनुअल है वो सीआरपीसी हो गया। तो मैं एक एग्जांपल लेके समझाता हूं कि इंडिया के अंदर जब कोई क्राइम होता है तो उसका पूरा प्रोसेस क्या होता है, ताकि आप अपनी जरूरत के हिसाब से उसमें से चीजें समझ लें। मान लीजिए आपके साथ कोई घटना होती है तो सबसे पहले आप पुलिस स्टेशन में जाके बताएंगे कि आपके साथ ये ये चीजें हो गई हैं। इसमें सबसे ज्यादा ये कहा जाता है कि पुलिस एफआईआर नहीं लिखती है। देखिए, एक्चुअल जो प्रोसीजर है उसके हिसाब से जाते ही आपकी एफआईआर नहीं लिखी जाएगी। पहले आप जाके कंप्लेन लिखेंगे रिटर्न में और रिसीविंग लेंगे, जिनको पता होता है वो ऑलरेडी घर से लिख के लेके जाते हैं। और आप कहां रहते हैं इससे कोई मतलब नहीं होता। जिस एरिया में आपकी लड़ाई हुई है, झगड़ा हुआ है या क्राइम हुआ है, उस एरिया के पुलिस स्टेशन में आपको कंप्लेन करनी है। आपने देखा होगा कि पुलिस वाले परेशान करते हैं कि हमारे एरिया का केस नहीं है, आप दूसरे स्टेशन पे जाइए। इसलिए कुछ लोग अपनी कहानी उसी स्टेशन के इर्द गिर्द रखते हैं जिस स्टेशन में वो कंप्लेन करने जा रहे हैं। लेकिन आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि आप चाहे कोई भी सिचुएशन हो जाए, आपको किसी भी स्टेज पे झूठ नहीं बोलना है, वरना पुलिस वाले अपनी मनमानी करेंगे और आप कुछ नहीं कर पाएंगे। तो जब भी कोई इंसिडेंस आपके साथ होता है तो आप पुलिस स्टेशन में जाएं, वहां पे एक रिटर्न कंप्लेन दें और एटलीस्ट 72 आवर्स तक वेट करिए, क्योंकि रूल के हिसाब से जब आप कंप्लेन करते हैं उसके बाद पुलिस वहां जाती है, पता करती है, आसपास के लोगों से बातचीत करती है कि जो आप।